ई-शिक्षा E-Education में आप सभी का स्वागत है। आज हम सामाजिक विज्ञान कक्षा 10 के अंतर्गत जो मानचित्र से संबंधित प्रश्न होते हैं उसे कैसे सरल तरीके से उसका हल करना है वो इस वीडियो से सीखेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि सामाजिक विज्ञान में के बोर्ड पेपरों में जो मानचित्र से संबंधित प्रश्न आता है वह छः अंकों का होता है और उसे करना सभी विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य होता है। लेकिन प्रायः देखा जाता है कि छात्रों को मानचित्र से संबंधित प्रश्न को हल करने में कठिनाई आती है। वह निम्न स्थानों तथा संकेतांकों संकेतांकों को ठीक प्रकार से मानचित्र में नहीं दर्शा पाते, जिसके कारण उनका परीक्षा फल प्रभावित होता है, उनके अंक कम आते हैं। अगर आप नियमित रूप से इसका अभ्यास कार्य करोगे तो आप पूरे अंक प्राप्त कर सकते हो। तो इस समस्या को दूर करने के लिए आज हम इस वीडियो में तीन वर्ष के जो बोर्ड के पेपर होते हैं उसमें जो मानचित्र से संबंधित प्रश्न होंगे उसे हल करेंगे। इसके साथ आप अन्य जो हमारे वीडियो हैं या अन्य जानकारी अगर आप उसको देखना चाहो चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी उसका लिंक देख सकते हो। तो आओ चले सीखें कि कैसे मानचित्र को भरना है।
हम सबसे पहले उन्नीस दो हज़ार सत्रह का सामाजिक विज्ञान का पेपर देख लेते हैं कि इसमें मानचित्र से संबंधित प्रश्न किस प्रकार आया था। तो जो भी हमारा मानचित्र संबंधी प्रश्न होता है वो अधिकतर उनतीसवां प्रश्न होता है और ये दो भागों में होता है। जैसे यहाँ पे प्रश्न आया हुआ है, ये आप देख रहे हैं उन्नीस उनतीसवां, तो आ और बा भाग में आ रखा है। तो इस प्रश्न को हमें कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि जो आ भाग होता है इसमें जो प्रश्न दिया हुआ है इसका उत्तर भी हमें लिखना होगा जो आधे नंबर का होगा, और उसके बाद उसको हमें जो मानचित्र में दर्शाएंगे उसका आधा नंबर मिलेगा, तब जाके हम इसका एक अंक पूर्ण मिलेगा। ऐसी खा है चौरी चौरा कांड, इसमें भी हम इसी प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। और उसके बाद जो बा हमारा जो संकेतांक होते हैं, जो चिन्ह आपके सामने दिखाई दे रहा है, इसको हमें नक्शे में कैसे इनको प्रदर्शित करना है। तो आओ चलो अब अब देखते हैं कि इस वाले प्रश्न का उत्तर हम मानचित्र में कैसे करेंगे। अब हम 2017 का जो प्रश्न था उसको जो मानचित्र कार्य था उसको हम कैसे नक्शे में प्रदर्शित करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि ये हमारा भारत का नक्शा है और यहाँ पर जो प्रश्न आया हुआ था वो था कि दिए गए भारत के राजनीतिक रेखा चित्र या मानचित्र पर दो राज्यों को पहचान करके उनमें जो घटनाएं घटी उनको यहाँ पर दर्शाना है। तो आप देख रहे हैं कि जो का प्रश्न है यहाँ पे कि दिसंबर 2020 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो इसका उत्तर हमारा जो आएगा वो है नागपुर में हुआ था। और नागपुर हमारा कौन सी राज्य में पड़ता है, ये हमारा महाराष्ट्र में पड़ता है। ये आप देख रहे हैं महाराष्ट्र राज्य है, यहाँ पर ये चिन्ह हमारा यहाँ पे आएगा। तो नागपुर यहाँ पे कहाँ पे आएगा उसको हम यहाँ पे एक डॉट लगा लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक डॉट लगा दिया। अब हम इसको यहाँ पे हमें लिखना होगा इसका उत्तर। तो हम यहाँ पे एक एरो बना लेंगे और यहाँ पे हम इसका आंसर लिखेंगे नागपुर। तो ये महाराष्ट्र में आया है तो नागपुर है और इसको का यहाँ पे लिखना जरूरी है, तब हमें यहाँ पे आधे मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे नागपुर के और आधे मार्क्स मिलेंगे हमें जो हमने यहाँ पर नक्शे में ये जगह को प्रदर्शित किया या दर्शाया है। इसी प्रकार जो हमारा अब दूसरा प्रश्न आता है कि चौरी चौरा कांड कहाँ पे ये घटना घटी थी, तो इसका उत्तर आएगा कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में यह घटना घटी थी। तो उत्तर प्रदेश इसका उत्तर है और गोरखपुर। तो ये कहाँ पे नक्शे में आएगा, तो उत्तर प्रदेश का आप देख रहे हैं कि ये नक्शा है हमारा, यहाँ से लेके ये पूरा उत्तर प्रदेश है और यहाँ पर हम एक डॉट लगा लेंगे तो ये हमारा गोरखपुर आएगा। यहाँ पे यहाँ पे चौरी चौरा कांड घटना घटी थी, तो इसको हम एरो लगा के यहाँ पे उसको लिख देंगे। तो आपने देखा कि हमने आ पर्सन के दो पार्ट कर लिए हैं। अब हम करते हैं बा। अब बा पर्सन में क्या है कि मानचित्रों पर संकेतों को हमें जो यहाँ पे चिन्ह बने हुए हैं इनके माध्यम से हमें इसे यहाँ पर प्रदर्शित करना है। तो इसमें सबसे पहले जो आप देख रहे हैं कि दुर्गापुर लोहा इस्पात का जो हमारा कारखाना था, ये आपका बंगाल में उन्नीस सौ इक्यावन के करीब ये इसका निर्माण हुआ था। और ये जो कारखाना था इसे हमें पश्चिमी बंगाल में दर्शाएंगे। तो इसमें जो हम पहले एक चिन्ह बना लेते हैं इसका, तो मैंने इसको नीले रंग से चिन्ह बनाया और इसको हमें बंगाल में दर्शाना है, ये हमारा बंगाल है। तो यहाँ पे हमें इसको केवल दर्शाना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमने चिन्ह लगाया। अब हम इसका नाम भी हमें यहाँ पे लिखना होगा, तो यहाँ पे एरो लगा के हम यहाँ पर पश्चिमी बंगाल लिख देंगे। और यहाँ पर गा, ये गा लिखना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें जो एग्जामिनर आपका मूल्यांकन करेगा नक्शे का, तो वो गा के अनुसार ही आपको यहाँ पे अंक देगा। इसके बाद घा पर्सन आता है कि मोरन हुगर्जीजन तेल उत्पादन क्षेत्र कहाँ पे, इसको हम जो दर्शाएंगे वो आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने जो यहाँ पे चिन्ह दिया हुआ है ये एक ट्रायंगल का चिन्ह है, तो हम एक रेड कलर का ट्रायंगल का चिन्ह बना लेते हैं और आप चाहे तो ब्लैक का भी यूज़ कर, कर सकते हैं, कैसे भी रंग का कर सकते हो, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो ये जो तेल क्षेत्र है ये बहुत पुराना तेल क्षेत्र है और ये आपका ब्रह्मपुत्र नदी घाटी में आसाम पर स्थित है, डिगबोई से थोड़ा इस डिगबोई से थोड़ा आपका पश्चिमी की तरफ ये आएगा। तो इसको हम नक्शे में दर्शाते हैं। तो यहाँ पे हमने दर्शाया ये पूरा ये आसाम का इलाका है और यहाँ पे डिगबोई है और यहाँ पे ये मोरन तेल क्षेत्र है। तो इसको हम नक्शे में इस तरह दिखाएंगे, एरो लिख देंगे और यहाँ पर ये घा का उत्तर आ जाएगा हमारा आसाम। तो ये आसाम में है ये हमारा तेल क्षेत्र। इसके बाद आता है आपका तारापुर डा कि तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है। इसको यहाँ पे काला डॉट दिखाया है तो इसको भी हम काला यहाँ पे बड़ा सा डॉट बना लेते हैं, इसको हम दर्शाएंगे। तो आपने देखा कि तारापुर जो परमाणु केंद्र है ये महाराष्ट्र में स्थित है और इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुई थी। तो महाराष्ट्र आप देख रहे हैं इतना बड़ा है, तो ये यहाँ पर तारापुर परमाणु केंद्र है। तो इसको हम यहाँ पे एरो लगा के यहाँ पे लिख देंगे तारापुर परमाणु केंद्र है। इसी के प्रकार जो आपका लास्ट पर्सन है ये चा विशाखापट्टनम समुद्री पतन कहाँ है। तो इसको आपने देखा यहाँ पे एक गोला बना हुआ है और प्लस का चिन्ह है, तो हम इसको हरे रंग से यहाँ पे दर्शा रहे हैं, आप किसी भी रंग से दर्शा सकते हैं। तो आपका विशाखापट्टनम जो चिन्ह है वो कहाँ पर आएगा, ये आंध्र प्रदेश में। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये आंध्र प्रदेश है और यहाँ पे समुद्र के किनारे यह हमारा पतन है और ये एक नेचुरल मतलब जिसको प्राकृतिक पतन बोलते हैं वो है। तो इसको भी हम एरो से दिखा देते हैं, तो ये आएगा आपका विशाखापट्टनम। तो इस प्रकार आपने देखा कि मानचित्र कार्य में अगर आप सही ढंग से जो जानकारी दी गई है और संकेत दिए गए हैं, अगर आप उनको सही ढंग से भरेंगे तो आपको पूरे छः में से छः अंक आएंगे। अब हम 2019 का सामाजिक विज्ञान का पेपर देखते हैं कि इसमें जो मानचित्र संबंधी कार्य थे वो किस प्रकार आए थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं प्रश्न उनतीसवा ही होगा, ये रहा। तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें भी दो पार्ट हैं इसके। एक पार्ट में हमें केवल राज्यों के नाम लिखने हैं और साथ-साथ उसको दर्शाना भी है कि वो कहाँ पर है। जैसे डांडी यात्रा कहाँ पे हुई और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना कहाँ पे हुई, एक तो ये है। और दूसरा यहाँ पर फिर वो आपके जो संकेतांक है ये विभिन्न प्रकार के, इनको हमें मानचित्र में दर्शाना है। तो आओ चले इसको हम मानचित्र में बनाना सीखते हैं। तो अब हम सामाजिक विज्ञान का जो पेपर था 2019 में जो प्रश्न आए थे मानचित्र संबंधी, उनको यहाँ पर हल करेंगे। तो इसमें जो प्रश्न था कि मानचित्र पे हमें उन राज्यों के नाम लिखने हैं जहाँ पर ये घटनाएं हुई। तो पहली घटना थी डांडी यात्रा जो 1930 में महात्मा गांधी के नेतृत्व में गुजरात में निकाली गई थी और ये साबरमती आश्रम से दांडी क्षेत्र तक पैदल यात्रा थी। तो ये इसका उत्तर जो हमारा आएगा, राज्य का नाम हम पहले लिखेंगे गुजरात। अब हम इसे यहाँ पे दर्शाएँगे मानचित्र में। ये आप देख रहे हैं ये गुजरात है, तो यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये बिंदु आपने देखा, ये बिंदु हमारा यहाँ पे दांडी जो ये आश्रम है यहाँ से ये शुरू हुई थी, तो इसको हम हाईलाइटेड करेंगे और यहाँ पर हम उसको इंडिकेट कर देंगे गुजरात। तो आपने देखा का हमने लिखा, का का आंसर हो गया गुजरात। और यहाँ पर आपने देखा कि इसका आधा अंक हमें यहाँ से प्राप्त होगा कि हमने गुजरात लिखा और आधा अंक हमें बिंदु दर्शाने में प्राप्त होगा, तभी आपको पूरे अंक प्राप्त होंगे एक। इसके बाद जो दूसरा प्रश्न है कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी की स्थापना कब हुई थी और कौन से राज्य में हुई, तो 1924 में राम प्रसाद बिस्मिल और चंद्रशेखर आजाद आदि लोगों ने इसकी स्थापना कानपुर में की थी। तो अब हमें कानपुर शहर में इंडिकेट करना है वो कहाँ पे है, तो ये आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में है। तो ये पूरा का पूरा नक्शा उत्तर प्रदेश का, इसमें हमें कानपुर को ढूंढना है। तो यहाँ पे कानपुर आएगा, यहाँ पे हम डॉट लगाएँगे और यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे और फिर हम यहाँ पे लिख देंगे कानपुर। तो खा का उत्तर आ गया हमारा कानपुर। तो इसमें हमने राज्य भी लिख दिया और पूरा इंडिकेट सही ढंग से किया, तो हमें पूरा अंक प्राप्त हो जाएगा एक अंक इसमें। अब बा प्रश्न किस प्रकार करने, यहाँ पे मानचित्र पे संकेत दे रखे हैं, तो संकेतों के आधार पे हमें ये यहाँ पर उनको दर्शाना है। जैसे पहले विशाखापट्टनम बंदरगाह कहाँ पर है, इसका चिन्ह हमारा जैसे ट्रायंगल दे रखा है, ये पहले भी प्रश्न आया था इससे पिछले साल, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसको हम इस तरह कोई भी इसका ट्रायंगल बना लेते हैं और इसको हम यहाँ दर्शाते हैं। तो ये हमारा ये जो ये दिख रहा है ये है आंध्र प्रदेश, तो हम यहाँ पे इंडिकेट लगाएंगे ये विशाखापट्टनम हमारा आंध्र प्रदेश राज्य में है। और आपको यहाँ पे राज्य का नाम नहीं लिखना है, केवल इंडिकेट करना है, सिंबल इंडिकेट करना है केवल। तो इसमें आपको सीधा एक अंक यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार झरिया जो कोयला खदान है वो कहाँ पर स्थित है, तो इसको हम यहाँ पे इस डॉट से यहाँ पे लगा लेते हैं। तो ये जो झरिया खान है 1968 में स्थापित की गई थी और ये झारखंड में की गई थी। तो यहाँ पर पहले हम गोला लगाएंगे और यहाँ पर हम उसको इंडिकेट कर देंगे झारखंड। तो यहाँ पर ये कोयला खान है, यहाँ पे आप इसको इंडिकेट कर देंगे झारखंड। इसका प्रकार दूसरा बंधवागढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, तो यह मध्य प्रदेश में स्थापित है और चार सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उमरिया जिले में है और टाइगर्स के लिए प्रसिद्ध है। तो इसको हम यहाँ पे इंडिकेट करेंगे इस वाले सिंबल से। तो ये सिंबल हमने यहाँ पे ले लिया है और इसको हम यहाँ पे दिखाएंगे। तो ये आप देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश काफ़ी बड़ा है, इसमें यहाँ पर ये स्थित है, यहाँ पे टिक करके हम इसमें यहाँ पे लिख देंगे मध्य प्रदेश में स्थित है। चाहे आप इसका ये, ये, ये बंधवागढ़ राष्ट्रीय उद्यान भी लिख सकते हैं या मध्य प्रदेश भी लिख सकते हैं, आप यहाँ पे इसको इंडिकेट करेंगे। इसके बाद है भाखड़ा नंगल बांध, इसको हम स्क्वायर चिन्ह जो यहाँ पे दिया हुआ इस प्रकार के चिन्ह का हम प्रयोग करेंगे। कहाँ पे स्थित है ये,
आपका जो भाखड़ा नंगल डैम है उन्नीस में ये आरंभ हुआ था और पंजाब नेशनल बैंक पंजाब में है और सतलुज नदी में ये बनाया गया है। तो यहाँ पे हम इंडिकेट करेंगे पंजाब और यहाँ पे हम लिख देंगे इसको पंजाब। पंजाब भी लिख सकते हैं और भाखड़ा नंगल बाँध भी हम यहाँ पर उसको लिख सकते हैं। तो आपने देखा कि हमने कितने आसानी से और साधारण तरीके से ये आपकी जितने भी छः पर छः इसमें जो प्रश्न पूछे गए थे मानचित्र कार्य में, उसको हमने इसमें आसानी से दर्शाया है। तो इस प्रकार आप सीख गए हैं लगभग कि कैसे हम जो संकेतांक है और जो घटनाएँ पूछी जाती है मानचित्र कार्य में, उसको आसानी से हम इसमें दर्शा सकते हैं। अब हम 2020 का सामाजिक विज्ञान का पेपर ले लेते हैं और देखते हैं कि इसमें किस प्रकार का मानचित्र कार्य से संबंधित प्रश्न आया था। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये प्रश्न है, यहाँ पर उनतीसवां यहाँ पे दे रखा है कि देश की पहली जूट मिल कहाँ लगाई गई थी, इन्हें हमें मानचित्र पे दिखाना है। इसी प्रकार इसके दो खंड है, तो आ खंड में दो दे रखे हैं प्रश्न और बा खंड में आपके यहाँ पे चार प्रश्न दिए हुए हैं। तो अब हम इन प्रश्नों को मानचित्र कार्य में सॉल्व करेंगे।
अब हम सामाजिक विज्ञान का जो 2020 का प्रश्न है, जो मानचित्र संबंधी है, उसको यहाँ पर हल करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि इस प्रश्न में जो पूछा गया है कि उन राज्यों की पहचान करें, उन राज्यों का यहाँ पे नाम लिखें। तो इसके दो खंड है प्रश्न के, तो आ खंड में का और खा प्रश्न है और उसके बाद में यहाँ चार खंड दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम का प्रश्न करते हैं कि देश की जो पहले जूट मिल लगाई गई थी वो कहाँ पर स्थापित की गई थी। तो इसका उत्तर आएगा पश्चिम बंगाल में। सबसे पहले 1855 में हुगली नदी के किनारे यह मिल स्थापित की गई थी। अब पश्चिम बंगाल आप देख रहे हैं कि ये वाला है राज्य पश्चिम बंगाल, तो हम यहाँ पे पहले डॉट लगाएंगे, ये हमने डॉट लगाया, इसके बाद हम इसको एक एरो लगा के यहाँ पे लिख देंगे पश्चिम बंगाल। तो आपने देखा कि पहला प्रश्न का उत्तर हमने यहाँ पे लगा दिया है और इसको लिखना भी बहुत ज़रूरी है यहाँ पे पश्चिम बंगाल, क्योंकि ये आधा अंक यहाँ से मिलेगा और आधा हमें डॉट जहाँ हमने लगाया उससे मिलेगा। इसके बाद जो खा प्रश्न है कि 1912 में जो पहला लोहा इस्पात संयंत्र स्थापित हुआ तो कहाँ पे हुआ था? तो वो पहले तो बिहार में था, लेकिन झारखंड राज्य बनने से अब वो झारखंड में स्थापित है और इसको जमशेद जी ने, टाटा ग्रुप ने स्थापित किया था। तो ये कहाँ पे है? ये झारखंड में है। तो हम यहाँ पहले डॉट लगा देंगे, फिर एक एरो लगा के हम यहाँ लिख देंगे झारखंड।
अब इसी प्रकार जो हमारा बी के प्रश्न है, इसमें हमें मानचित्र पर संकेत जो यहाँ पे दिए हुए इनको यहाँ पर अंकित करना है और साथ में उस राज्य का नाम भी हम लिख सकते हैं। तो पहला जो आप देख रहे हैं गा प्रश्न है, रानीगंज कोयला उत्पादन क्षेत्र, इसका जो चिन्ह बना हुआ है ये वाला चिन्ह, इसको हमें मानचित्र में यहाँ पे दर्शाना है, ये कहाँ पर है रानीगंज कोयला क्षेत्र। तो ये आपका जो चित्र है, ये जो चिन्ह हम यहाँ पे लगाएंगे, ये हमने लगाया, ये पश्चिम बंगाल में, यहाँ पे एरो लगा के हम यहाँ पे लिख देंगे पश्चिम बंगाल। और यह देश का 35% अकेला उत्पादन करता है और उस कोटि का कोयला यहाँ प्राप्त होता है। तो इसका उत्तर आएगा पश्चिम बंगाल। इसके बाद अगला प्रश्न है घा, टेहरी बांध परियोजना कहाँ पर है और इसका चिन्ह यहाँ बना हुआ है बॉक्स की तरह, तो हम इसका एक बॉक्स बना लेते हैं ये वाला और इसको हम यहाँ पे दर्शाते हैं। तो ये आपका टेहरी गढ़वाल में स्थापित है और 1978 में से स्थापित किया गया था। भागीरथी तथा अलकनंदा नदी के संगम पे है और 261 मीटर इसकी ऊंचाई है। तो हमने आपने देखा कि यहाँ पर ये जो ये दिख रहा है आपको, ये ये उत्तराखंड का नक्शा है और यहाँ पे ये बांध स्थापित है टेहरी। तो हम इसको एरो लगा के यहाँ लिख देंगे उत्तराखंड राज्य। हम यहाँ पे टेहरी भी लिख सकते हैं, तो उत्तराखंड राज्य हमने यहाँ पे लिख लिया। इसके बाद अगले प्रश्न में आते हैं डा, तारापुर आणविक ऊर्जा केंद्र कहाँ है। ये लगातार दो वर्ष आ गया और इसको गोले से हम, काले डॉट से हम इसको दर्शाएंगे। तो ये हमारा महाराष्ट्र में स्थापित है, 1961 में इसको स्थापित यहाँ पे किया गया था। तो ये, और इसको हम यहाँ पे एरो लगा के हम यहाँ पे लिख देंगे तारापुर। तारापुर भी लिख सकते हैं और महाराष्ट्र भी लिख सकते हैं। आप चाहे तो राज्य का नाम लिख लें, चाहे आप जो यहाँ पे सब पूछे गए हैं वो हम यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद आपने देखा कि लगातार तीन वर्ष ये वाला जो पर्सन है, विशाखापट्टनम समुद्री पतन कहाँ पर है, कौन से चिन्ह यहाँ पे हम लगा लेते हैं। हमने अपना चिन्ह लगा लिया, जैसे हरा रंग का हमने चिन्ह लगा लिया और यहाँ पर ये आंध्र प्रदेश में स्थापित है और यहाँ पे एरो लगा के हम यहाँ पे लिख सकते हैं विशाखापट्टनम। यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है। तो आपने देखा कि तीनों वर्ष के हमने बोर्ड पेपर के जो मानचित्र संबंधी प्रश्न थे उसको हमने यहाँ पर सरल तरीके से यहाँ पे हमने किया और आपको समझाया कि कैसे आप छः में से छः अंक प्राप्त कर सकते हैं। आप सही ढंग से मानचित्र को दर्शाइए और ये छः अंक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे आपके मार्क्स अधिक आएंगे और आपको सफलता अच्छी मिलेगी।